ओम शांति। ये सृष्टि का खेल बहुत ही अद्भुत बना हुआ है, वंडरफुल है ये खेल। ये चक्र सतयुग से और कलयुग अंत तक कैसे चलता है और कलयुग पुनः सतयुग में कैसे बदलता है, इस बात को संसार के लोग प्राय जानते नहीं हैं। कलयुग में विषय विकारों की दुनिया, काम वासना से संतान उत्पत्ति, वो भला कैसे समझेंगे कि सतयुग में देवताओं का जन्म योग बल से होता है। हालांकि ये बात शास्त्रों में भी है, धर्म ग्रंथों में है कि आदि में सृष्टि अमैथुनी थी, अनसेक्सुअल। योग बल से उन्होंने संगम युग पर, पुरुषोत्तम संगम युग पर इतना योग बल इकट्ठा किया था कि वो संकल्प के रूप से काम में आने लगा, संकल्प बल हो गया। तो शुरू में श्री कृष्ण का जन्म सबसे पहले योग बल से होता है। योग बल के लिए बहुत मनसा शक्ति, बहुत पावरफुल स्थिति चाहिए, क्योंकि श्री कृष्ण जब आते हैं उसके लिए बाबा ने स्वयं कुछ बातें कही हैं। जब तमोगुणी आत्माएं कलयुग की तमो प्रधानता पूरी तरह समाप्त हो जाती है, तब श्री कृष्ण का जन्म होता है। जब भ्रष्टाचारी आत्माएं पूरी तरह से समाप्त हो जाती हैं, तब श्री कृष्ण का जन्म होता है। समझा जा सकता है कि प्रकृति संपूर्ण पावन हो जाए तब तो पावन शरीर का निर्माण करे। तो भला कलयुग में आजकल के तामसिक वातावरण में देवताओं का जन्म कैसे हो सकता है? देवताओं के लिए शिव बाबा ने स्वयं एक बात कही है, पतित आंखों से देवताओं को नहीं देखा जा सकता। कोई कहे कहीं श्री कृष्ण ने जन्म ले लिया, उसको देख ही नहीं सकते, वो अंडरग्राउंड है, गलत। वो विश्व महाराजन है, वो तो सम्राट का बेटा होगा। इसलिए उसके जन्म के साथ साथ देवताओं का जन्म भी बहुत हो जाएगा। सबका जन्म योग बल से होगा, सभी पवित्र आत्माएं होंगी। श्री कृष्ण के साथ जन्म लेने वाले नौ लाख बहुत महान आत्माएं, पुण्य आत्माएं और पवित्र आत्माएं होंगी। हम सब भी ऐसा ही पुरुषार्थ कर रहे हैं कि श्री कृष्ण को केवल याद न करें। इस महाविनाश के बाद जब श्री कृष्ण का इस धरा पर आगमन होगा तो हम भी उनके साथ हों।
पुरुषोत्तम संगम युग के 100 वर्ष 2036 में पूर्ण हो रहे हैं, उसके बाद ही देवताओं का आगमन प्रारंभ होगा। ये तो बिल्कुल निश्चित बात है, सहज बात है। विनाश के काल में हमें स्वयं को सेफ भी रखना है। चारों ओर कलयुग का बहुत तमोगुणी वातावरण है, विकारों की जैसे आग लगी हुई है। इस विकारों की आग में हर एक का मन जला जा रहा है। युवा वर्ग तो बिल्कुल झुलस गया है इस अग्नि में। हमें अपने को सेफ रखना है तो चारों ओर पावरफुल ओरा भी बनाना पड़ेगा। सर्वशक्तिवान हमारे सिर पे छत्र छाया है, इसी स्मृति में भी रहना होगा। और आने वाले काल में जो परिस्थितियां बहुत बढ़ जाएंगी, भय का माहौल होगा, जैसे हो चुका है, सब जानते हैं। कोरोना काल से इस वसुंधरा पर भय बहुत फैला है। अनेकों की मृत्यु भी भय के कारण हुई और बहुतों में भय, अंदर का भय उनके सबकॉन्शियस माइंड में समा गया है, ऐसा भय बहुत दिखाई दे रहा है। हमें इस भय को भी समाप्त करना है और अपने को बहुत पावरफुल भी बनाना है। हम सचमुच बहुत पावरफुल हैं क्योंकि सर्वशक्तिवान की संतान हैं। हमें इस स्मृति को बहुत ही बढ़ा देना चाहिए। एक तो ये स्मृति बढ़ानी है, दूसरा योग अभ्यास से हमें सर्वशक्तिवान से शक्तियां प्राप्त करते रहना है। तो हमारी शक्तियां बहुत बढ़ जाएंगी, स्वमान से हमारी शक्तियां जागृत हो जाएंगी और योग अभ्यास से हमारी शक्तियों में निशी दिन वृद्धि होती रहेगी। हम बहुत शक्तिशाली बन जाएंगे क्योंकि आने वाले समय में हमें न केवल अपने लिए जीना होगा पर संसार के लिए जीना होगा। हमें वाइब्रेशंस देकर सभी के दुख हरने हैं, सभी का भय दूर करना है, सभी को सुरक्षा का अनुभव कराना है। सहारे दाता बन जाएंगे हम बाबा के बच्चे। हमें सबको बहुत अच्छे वाइब्रेशंस देना है, इसलिए अपनी स्थिति को अभी से बहुत पावरफुल बनाते चलें। पावरफुल स्थिति। अगर हम व्यर्थ में बहुत रहते हैं, निगेटिव फीलिंग्स बहुत रहती है हमारे जीवन में, तो आप समझ सकते हैं हमारी शक्तियां नष्ट होती रहती हैं। इसलिए जहां एक ओर हमें शक्तियां इकट्ठी करनी है, जमा करनी है, वहीं दूसरी ओर इनके व्यर्थ बहाव को भी रोकना है जरूरी। हम शक्तियां इकट्ठा करते रहें और वो बहती रहें तो हम वैसे के वैसे ही नहीं रह जाएंगे। बहुत लोग इस बात को समझ नहीं रहे हैं। योग भी अच्छा कर लेते हैं, लेकिन दिन में व्यर्थ में रहने के कारण व्यर्थ बातचीत, व्यर्थ संकल्प, व्यर्थ देखना, तो शक्तियां बहुत बह जाती हैं। इसलिए अपने को शक्तिशाली नहीं बना पाते। एक बात की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जिन्होंने ईश्वरीय ज्ञान लिया, जो ब्रह्मावत्स हैं, वो इस बात को, केवल वही इस बात को समझ सकेंगे कि देवताओं को जन्म देने वाले माँ बाप, उन सब ने जन्म ले लिया है, जिसे हम एडवांस पार्टी कहते हैं। अब उनका जन्म तो कलयुग के घरों में ही हुआ है, ठीक है, वो आत्माएं जिनके घर में जन्म हुआ वो परिवार थोड़े सात्विक होंगे, कोई बहुत ज़्यादा सात्विक होंगे, लेकिन कलयुग का प्रभाव इन आने वाली देवताओं की आत्माओं पर थोड़ा-थोड़ा पड़ सकता है। इसके लिए हम सभी को बहुत पावरफुल वाइब्रेशंस चारों ओर फैलाने हैं, निरंतर ये काम करना, ताकि ये आत्माएं जब जन्म लेंगी तो पूरी सेफ रहेंगी। चलो देवताओं का जब जन्म होगा तब तो कलयुग का वातावरण ऐसा बचेगा नहीं, लेकिन देवताओं के माँ बाप पर कलयुग के माहौल का असर पड़ ही जाता है। लेकिन न पड़े इसके लिए हमारे पावरफुल पॉजिटिव प्योर वाइब्रेशंस बहुत काम करेंगे। उनके चारों ओर एक ओरा बना रहेगा, उनके घर के चारों ओर ओरा बना रहेगा, उनके घर में तामसिक वातावरण होगा ही नहीं, थोड़ा बहुत होगा भी तो उसको हमारे वाइब्रेशन समाप्त कर देंगे। ये बहुत ही गुह्य गति है। इसलिए सभी को अपनी स्थिति को बहुत पावरफुल बनाना, दूसरों को मदद करने के लिए भी। और ये ये काम ईश्वरीय कार्य में बहुत बड़ा सहयोग देने का है। देखिए कितना सूक्ष्म काम है जिसको कोई समझ नहीं सकता कि देवताओं के माँ बाप को हमें प्रोटेक्ट करना है, एडवांस पार्टी की गई हुई आत्माओं को हमें सुरक्षित करना है, सुरक्षा प्रदान करनी है कलयुग के वातावरण से, गंदगी से, तमोगुण से। तो हम अपने अच्छे वाइब्रेशंस अवश्य फैलाते रहें। इसके लिए व्यर्थ से मुक्त रहना, अपनी इस जिम्मेदारी का एहसास रखना, ये परम आवश्यक है। और डेली इन आत्माओं के लिए भी जो देवताओं के माँ बाप हैं, हम कुछ समय निकाल कर कम से कम पंद्रह मिनट अच्छे वाइब्रेशंस अवश्य दिया करें। ओम शांति।